ताजा अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें हमारी यूट्यूब चैनल को और साथी बेल आइकन को दबाएं आखिर कार पुलिस प्दशासन की नेंद तोट ही गई है त्योहारों के सीजन में साई रोड बद्दी पर जाम लगने के कारण लोगों की दिवाली फी की नजर आ रही थी तथा लोग इस समस्या का समाधान चाहते थे पुलिस प्दशासन ने ट्रैफिक को नियंतर्ण में करने के लिए प्लैन तियार किया है बरते ट्रैफिक को देखते हुए जिला पुलिस को वन वे का कठोर निर्णे लेना पड़ा नए निर्णे के अनुसार साई रोड बद्दी में भारी वहनों की आवाजाही एक तरफ रहेगी इसमें और योगिक इकाईयों में लगी बसें ट्रक वा धीमी गती से चलने वाले वहन शामिल है ये वहन वाया रोटरी चौक होते हुए वर्दमान चौक तक जाएंगे तथा भुट बैरियर से मोरपिन गोड भटौली कला होते हुए सिक्का होटल से आवाजाही करेंगे ट्रैक्टर ट्रक जेसी भी वा धीमी गती से चलने वाले वहनों की आवाजाही साई बद्दी रोड पर सुभा आठ बजे से साड़े दस बजे तक और शाम साड़े चार बजे से साड़े आठ बजे तक तरतिबंदित रहेगी और शेश समय एक तरफा आवाजाही का पालन करना होगा जो ट्रक वाया दावत चौक से और द्योगिक शेतर बद्दी में आते हैं उन्हें साइरोड बद्दी पर सुभा आठ बजे से साड़े दस बजे तक तथा शाम साड़े चार बजे से साड़े आठ बजे तक जाने की अनुमती नहीं होगी उन्हें साही रोड बद्दी वापस आने के स्थान पर वाया गैस प्लांट सुभा साड़े दस बजे से शाम साड़े चार बजे तक अनुमती होगी इसके अतिरिक्त आपात कालिन वहानों की आवजाही पर कोई प्रतिबंद नहीं रहेगा ये आदेश 22 अक्तुबर से 14 नमबर तक लागू रहेंगे इसके पुष्टी ट्रैफिक इन चार्ज बद्दी ने की है ये तिवहार सीजन को देखने हुए बद्दी पुलिस ने एक साही रोड से जितना तो जाम लगता था इतरारोक टाइम है इससे बचने के लिए उसकी बाव ने करने के लिए जारी की है जिसमें पहले पॉइंट पर यह है कि कंपनी की बसी जाए वो भाई पास से होते हुए दावत चौक से एंट्री लेगी और वर्दमान चौक तक जाएगी और और रिटामिंग रूट रहेगा इनका या तो फो दूसरी तरब मोर्पिन रोड होते हुए भुटबरी रहेगी यह वापीस नहीं आ सकीगी यह पूरे दिन का इनका टाइमिंग रहेगा यह नो एंट्री पॉइंट से जो इचे गांधी चौक है वहां से एंट्री निकरेगी इनको एंट्री मिलेगी किसी भी विकल को कि यह दूसरी लिए कि जाते थे वह भी यह आईंगे वह सीरे गैस प्राइट होते हुए ईचे की तरब नहीं करेंगे वह को इसके बाद खुचने जुबनाः गुखित मर्द में यह नहीं जाहेंगे न यहाईगा ना यह सीब एट्राइट है इसके बाद सब्धे बाद आ बद्दी से शुरमेक मंत्र समवादाता नीशा ठाकूर के साथ अन्वर हुसैन की रिपोर्ट